कलर्स टीवी के पॉपलर रियलेटी शो खत्रो के खिलाडी सीजन 12 का बस काफी जादा बना हुआ है शो दो जुलाई से ओन एर हो चुका है और अभी तक शो के दो एपिसोड आ चुके हैं जिन में हमने देखा कि खत्रो के ये खिलाडी किस तरह से डेरिंग स्टन करते हुए नज़र आ रहे हैं लेकिन इस बीट सारे खिलाडी अपने सोशल मीडिया हैंडल्स पर भी काफी जादा एक्टिव हैं और अपने को कंटेसेंट्स के साथ भी काफी अच्छी बॉर्डिक बना रहे हैं जिसको लेकर शिवांगी जोशी ने एक हाल ही में एक बड़ा खुलासा किया है जो उन्हो उन्होंने कुछ बातें बताई हैं जन्नत के बारे में तो चलिए बिना किसी देरी के हम आपको बताते हैं कि आखिर शिवांगी ने जन्नत के बारे में क्या कुछ कहा है एक दूसरे के काफी अच्छे दोस्त बन गए हैं रील्स भी शेयर कर रहे हैं पोस्त भी शेयर कर रहे हैं तो ऐसे में शिवांगी जोशी ने कहा है कि पहले हम एक दूसरे से नाराज थे और हम एक दूसरे को बिलकुल भी पसंद नहीं करते थे हालाकि हमें यह पता ही नही अपनी काम को लेकर काफी जादा सीरियस हैं यहां शो में भी काफी अच्छा परफॉर्म कर रही है और मेरी उनके साथ बॉंडिंग भी काफी अच्छी हो गई है वेल आपको ये बात पता थी क्या हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताईगा कि जननत और शिवांगी एक दूश्रे की दुश्मन थी हमें तो नहीं पता था क्योंकि एक काफी शॉकिंग खबर है क्योंकि जननत जुबैर महा पर सारे को कंटेस्टेंट से सबसे यंगेस्ट है लेकिन फिर भी काफी अच्छा परफॉर्म कर रही है और अब शिवांगी के साथ भी उनकी बॉंडिंग काफी अच्छी हो गई वेल शिवांगी जोशी तो वैसे भी टीवी की प्यारी बहू है और सबकी चहेती भी है तो ऐसे में शिवांगी भी काफी अच्छा परफॉर्म कर रही है लेकिन खत्रों के खिलाडी सीजन 12 अल्टिमेट है ऐसा पहले से ही बताया जा रहा था और अभी के स्टंट अगर हम देखे तो वो बया कर रही है कि खत्रा कितना जादा है और शायद इसी की हुझा से इस बार के सीजन की टेग लाइन भी है कि बच कर कहा जाएगा खत्रा कहीं से भी आएगा लेकिन शिवांगी जोशी की ये बॉंडिंग लोगों को काफी प्यारी लगी फैंस को काफी अच्छा लगा जननत के साथ ये बॉंडिंग क्योंकि जननत का फैंस बेस इस रियलेटी शो की वज़ा से काफी बढ़ गया है वो पहले भी सोशल मीडिया स्टार थी लेकिन उन्होंने एक्ट्रेस के तौर पर भी चाइल आर्टिस के तौर पर शो में काम किया था कई सारे शोज उन्होंने किये थे लेकिन फिर भी टीवी की ये दोनों एक्ट्रेस एक दूसरे की जानी दुश्मन थी ये काफी जादा चौकाने वाला खुलासा शिवांगी ने किया था फिलाल इस वीडियो में इतना ही आप तुमी बीट को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलें नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकन दबाएं और अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को भी फॉलो कीजेगा